आप सब कैसे हैं आई हूप आप सब बच्वेंगे कुछ गारण अन ब्लाउग में गवार फिर से आप सभी का स्वागत है आज ही वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे प्लांट के बारे में जिसमें गर्मियों के मौसम में काफी फूल आते हैं भर-बर के फ्लावरिंग हो अक्सर होता है फार्चुला का प्लांट हम नर्शरी से लेकर आते हैं तो कुछ टाइम बार एक दू बार फ्लावरिंग करके प्लांट सूखने लगता है तो इससे बचने के लिए हमें क्या करना है इसके बारे में बताने वाली हूं और कुछ के टिवस बीश्य बताओंगे फार्चुला का को आप बीजो से ग्रो कर सकते हैं बीजो से ग्रो करने में आपको बहुत फाइदा है आपके पास धेर सारे प्लांट हो जाएंगे अगर आप इसकी कटिंग भी लगाते हैं तो आप एक प्लांट से बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं मैं दो प्लांट नर् की पोधा गंदी मैं इसमें क्रोथ होती है अगर इन्थे वस्तिय ύकल को थे लगते हैं ज़रे डिल कि आधी कर लाक़ित only तो तो दिल्क वार्टिंग ऑ ocasional शर्रान दाल में तो प्लांट कर व्सक्राइब कर दोह सबहांब इसलिए पौदों को सही टाइम पर नूट्रेशन देना बहुत जरूरी हो जाता है। देखें मेरे प्लांट में कितनी डेज सारी कल्या बनी हुई हैं। और इससे मैंने बहुत सारे प्लांट तयार किये हैं। मैं नर्सी से पौधा लाई थी उसके बाद मेरे फूल थे उनका साइज काफी छोटा था मैंने अपना फोटिलाजर दिया और अभी आप देख सकते हैं मेरे प्लांट में फूली फूल है और इनके जो फूलों का साइज है उसके आफी अच्छा हो गया है तीन बहिनों से लगाताल फ्लावरिंग कर रहे हैं मेरे ये प्लांट और मैंने जो कटिंग से प्लांट लगाए हैं उनमें भी अब फ्लावरिंग होड़ी लगी ये देखिए ये मैंने कटिंग से त्यार किया है और इसमें भी काफी डेल सारी कलियां बन रही है तो ये देख किये हैं और इनकी भी क्रोथ काफी अच्छी है अब इसमें भी कलियां बनने लगी हैं बहुत जल्द इसमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी खात की बात करें तो आप इसमें केले के छिलकों से बना हुआ लिक्विड डाल सकते हैं केले के छिलकों को आप कट करके 24 घंटे के लिए पानी में डाले और उस पानी को अपने पौधों पे योज कीजिए इसमें केलेशियम फासपोरस मैगनीशियम भरपूर मात्रा में होता है तो आपके प्लांट में नूट्रिशन मिलेगा तो इसमें अच्छी फ्लावरिंग होगी दूसरा आप लीप कंपोस डाल सकते हैं लीप कंपोस में नुट्रोजन फासपोरस कैलेशियम मैगनीशियम सभी पोशकत मवजूद होते हैं जिससे हमारे प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी फ्लावरिंग अच्छी होगी तो आप उसका योज कर सकते हैं लीप कंपोस आप घर पे भी बना सकते हैं और बाहर से भी ले सकते हैं, तीसरा फोटिलाजर आप प्याज के छिलकों को आप पानी में डुबा के रखिए, उस पानी का आप अपने प्रांट पे यूज कीजिए, तो देखिए का आप कितनी जल्दी और कितनी धेर सारी फ्लावरिंग होती है, तो आज के लिए इतना ही उमीद है मेरी दी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी है तो लाइक और शेट कीजिएगा, चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और प्रेज कीजिए, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अप्लोड करूँ, उसका नोडिक आपको मिल जाए, थैंक्यू फोर वाचिंग, बाबाई